हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं practice set 4.5। सो ये क्वेश्चन से स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताती हूँ। देखो, practice set 4.5 में जो क्वेश्चंस है वो बेस्ड है continued proportion and K method के थ्रू। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कंटिन्यूड Proportion क्या होता है। देखो, हमें नाम से ही पता चल रहा है कंटिन्यूड का मतलब है कुछ ऐसा जो कंटिन्यू हो रहा है। If A upon B equals to B upon C, then A, B, C are in continued proportion. देखो, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि A upon B ये जो Ratio है ये किसके इक्वल है, B upon C के। इससे पहले हमने देखा था कि A upon B equals to C upon D होता था, बट अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, कंटिन्यूड Proportion। कंटिन्यूड Proportion का मतलब है कुछ ऐसा जो कंटिन्यू हो रहा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं B जो है वो यहाँ पे कंटिन्यू हो रहा है, मतलब इस वाले Ratio में भी है और इस वाले Ratio में भी है। तो ऐसा Proportion जहाँ पे जो मिडल वाला पार्ट है वो कंटिन्यू हो रहा है सेकेंड Ratio में भी, ऐसे Proportion को हम कहते हैं continued Proportion। When A, B, C are in continued proportion, then B is known as geometric mean. इसका मतलब B देखो, B यहाँ पे कंटिन्यू हो रहा है, इसका मतलब B को हम क्या कहते हैं, ज्योमेट्रिक मीन कहते हैं ऑफ AC और मीन प्रोपोर्शनल ऑफ AC। इसका मतलब B जो कंटिन्यू हो रहा है उसे क्या कहते हैं, ज्योमेट्रिक मीन ऑफ AC, या फिर उसे हम मीन प्रोपोर्शनल ऑफ AC कहते हैं। तो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं कि ज्योमेट्रिक मीन या फिर जो मीन प्रोपोर्शनल होता है वो हम किसे कह रहे हैं, B को कह रहे हैं, ये मिडल वाला जो कंटिन्यू हो रहा है। सो, यहाँ पे ये 5 फैक्ट्स हैं, ये आपको याद रखने हैं क्योंकि प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने में इसका हम यूज करने वाले हैं। पहला यहाँ पे क्या है, A upon B equals to B upon C। हमें ऐसा नहीं लिखना है कि A upon B equals to C upon D, यहाँ पे जो मिडल वाला है ना वो कंटिन्यू होगा। ये हो गया फर्स्ट। सेकंड देखो क्या दिया हुआ है, B square equals to A C. So B square equals to A C, by cross multiplication के थ्रू इसे हम लिख सकते हैं और इसका हम यूज करने वाले हैं क्वेश्चंस में। थर्ड हमें क्या दिया हुआ है, A B C are in continued proportion। तो ऐसा वाला केस होता है तो उसे हम A B and C are in continued proportion ऐसा कहते हैं। फोर्थ पॉइंट हमें क्या दिया हुआ है, B is the geometric mean of AC। ये भी मैंने आपको अभी बताया है कि B को हम क्या कहेंगे, ज्योमेट्रिक मीन कहेंगे। फिफ्थ पॉइंट में हमें क्या दिया हुआ है, B is the mean proportional of AC और B को हम क्या कहते हैं, सेकेंड नेम क्या है, मीन प्रोपोर्शनल ऑफ AC। तो ये सब आपको ध्यान रखना है, इसे हम कहते हैं कंटिन्यूड Proportion। सो इसको हम यूज करके प्रैक्टिस सेट 4.5 सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हमें के मेथड भी दिया हुआ है, के मेथड के भी क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगी। इसका मतलब कंटिन्यूड Proportion और के मेथड दोनों के थ्रू हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। सो कुछ क्वेश्चंस मैं आपको के मेथड के थ्रू भी सॉल्व करके बताऊंगी ताकि आपको दोनों मेथड आ जाएं।
देखो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है, which number should be subtracted from 12, 16 and 21 so that resultant numbers are in continued proportion. देखो यहाँ पे हमें क्या बोल रहा है कि कौन सा नंबर सब्ट्रैक्ट करें हम 12, 16 एंड 21 से जिससे जो नंबर्स आए वो कंटिन्यूड Proportion में हो। सो ये हमने सपोज कर लिया let the number to be subtracted be x. इसका मतलब अगर हम x subtract करें 12, 16 एंड 21 में से, देयरफॉर यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि 12 में से अगर हम x माइनस करें, उसके बाद 16 में से हम x माइनस करें एंड 21 में से अगर हम x माइनस करें आर इन कंटिन्यूड Proportion. इसका मतलब ये है कि अगर इन नंबरों में से हम x को माइनस कर रहे हैं तो हमें जो Proportion मिलेगा वो कंटिन्यूड Proportion होगा। तो अगर ये कंटिन्यूड Proportion में है तो क्या इसे हम ऐसे लिख सकते हैं? देखो मैंने आपको ये बताया था अभी कि अगर a upon b equals to b upon c है, a, b और c जो है वो कंटिन्यूड Proportion में है। देखो इस Proportion के अकॉर्डिंग 12 माइनस एक्स यहाँ पे क्या है, a है, 16 माइनस एक्स क्या है, b है और 21 माइनस एक्स क्या है, c है। तो अब हम इस Proportion के अकॉर्डिंग इसको भी लिख लेते हैं क्योंकि यहाँ पे a, b और c जो है वो कंटिन्यूड Proportion में और ये भी कंटिन्यूड Proportion में है, तो इसे हम लिख सकते हैं 12 माइनस एक्स अपॉन ये हो गया a अपॉन b। B क्या है, 16 माइनस x इक्वल्स टू, देखो यहाँ पे भी b आएगा, यहाँ पे b था ना तो यहाँ पे भी हम लिख लेंगे 16 माइनस x अपॉन c हमने कंसीडर किया है 21 माइनस x को। देखो यहाँ तक तो ये कंटिन्यूड Proportion था, बट यहाँ पे अब ये एक इक्वेशन बन गया है। तो नॉर्मली जैसे हम इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं वैसे ही करना है। तो इसे कई तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। आप इसे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन के थ्रू भी सॉल्व कर सकते हो या यहाँ पे डिविडेंडो भी हम अप्लाई कर सकते हैं। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करने में क्या होगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा और ये नंबर्स भी काफी बड़े हैं, तो अगर हम यहाँ पे डिविडेंडो अप्लाई कर लेंगे तो वो इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, डिविडेंडो अप्लाई कर रहे हैं। डिविडेंडो का मतलब आपको पता है ना कि ये ऊपर जाता है और माइनस में आ जाता है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, डिविडेंडो अप्लाई कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस एक्स, माइनस के बाद ये ऊपर चला जाता है सिक्सटीन माइनस एक्स अपॉन जो डिनोमिनेटर है वो एज इट इज रहेगा इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन माइनस एक्स, ये भी ऊपर जाएगा तो यहाँ पे हम माइनस साइन लगाएंगे बिकॉज डिविडेंडो में हम माइनस साइन लगाते हैं, ट्वेंटी वन माइनस एक्स और जो डिनोमिनेटर है वो एज इट इज रहेगा ट्वेंटी वन माइनस एक्स और ये हमने ब्रैकेट में मेंशन भी कर दिया यूजिंग डिविडेंडो। अब इसे हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। देयरफॉर ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व माइनस एक्स, यहाँ पे माइनस साइन अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा माइनस सिक्सटीन, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस एक्स।
अपॉन जो डिनोमिनेटर है वो एज इट इज रहेगा 16 माइनस एक्स इक्वल्स टू, यहाँ पे भी ये 16 minus x as it is रहेगा, ये माइनस साइन अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी वन, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस एक्स, और ये ट्वेंटी वन माइनस एक्स को एज इट इज हमने लिख लिया। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे x माइनस में है, ये प्लस में है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे भी x माइनस में है, इधर प्लस में है, तो ये दोनों भी आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो हमारे पास अब क्या बाकी रहेगा, therefore 12 minus 16 upon 16 minus x equals to, इस तरफ क्या रहेगा 16 माइनस 21 अपॉन 21 माइनस एक्स। देयरफॉर 12 में से 16 हम माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा minus four upon 16 minus x equals to 16 में से 21 माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा minus five upon 21 minus x. अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। देयरफॉर ये कितना हो जाएगा माइनस फोर और ये ब्रैकेट में हम लिख लेते हैं 21 minus x equals to minus five को हम मल्टीप्लाई करेंगे 16 माइनस एक्स के साथ में। देयरफॉर अब यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं, माइनस फोर में 21 को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिलेगा माइनस एट्टी फोर और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा four x equals to sixteen five से कितना होता है एटी, तो ये हो जाएगा माइनस एटी, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस फाइव एक्स। देयरफॉर अब इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, x की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो ये four x as it is है, ये फाइव एक्स को इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा minus five x equals to, ये है माइनस एटी, ये इधर आएगा तो क्या हो जाएगा प्लस एटी फोर। देयरफॉर 4 में से 5 को माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा minus one x equals to, देखो ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, 84 में से 80 को हम माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा 4, साइन यहाँ पे रहेगा बिगर नंबर का। देयरफॉर अब हम x की वैल्यू निकाल लेते हैं, x इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, देखो ये कितना है 4 और ये इस तरफ जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस वन। देयरफॉर x की वैल्यू हमें कितनी मिल जाएगी, देखो इसको हम डिवाइड करेंगे तो माइनस साइन ऊपर चला जाएगा, इसका मतलब x की वैल्यू हमें कितनी मिल गई माइनस फोर, और ये हो जाएगा इसका conclusion. Therefore minus four should be subtracted from 12, 16 and 21 so that resultant numbers are in continued proportion. देखो यहाँ पे ये इसका आंसर कंप्लीट हो जाता है, बट हमारा आंसर करेक्ट है कि नहीं वो भी हम चेक कर लेते हैं। देखो हमें ये बात पता है ना कि a upon b equals to b upon c, ये होता है कंटिन्यूड Proportion।
इसका मतलब यहाँ पे हम लिखते हैं कि b square equals to A C. B square equals to A C, इसका मतलब इस तरफ और इस तरफ ये दोनों वैल्यूज इक्वल होनी चाहिए। चलो एक बार चेक कर लेते हैं। हमारा पहला नंबर क्या था? 12 था। 12 में से अगर हम x को माइनस करेंगे, चलो चेक कर लेते हैं। जैसे कि ये 12 है माइनस, देखो x की वैल्यू हमें कितनी मिली है? माइनस फोर। तो उसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? 12 माइनस माइनस कितना हो जाएगा? प्लस, और ये हो जाएगा 4। इसका मतलब फर्स्ट वाला नंबर हमें कितना मिल गया? 12 प्लस 4 कितना हो जाएगा? 16। अब हम सेकंड वाला नंबर चेक करते हैं। सेकंड वाला नंबर कितना था? 16 minus x equals to 16 minus x के प्लेस में हम पुट करते हैं माइनस फोर इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा? 16 माइनस माइनस कितना हो जाएगा? Plus four equals to 20। First number हमें क्या मिला? 16। सेकेंड नंबर हमें कितना मिला? 20। थर्ड नंबर भी हम चेक कर लेते हैं, 21 माइनस एक्स। चलो ये हम देख लेते हैं, 21 माइनस एक्स के प्लेस में हम लिखते हैं minus four equals to 21, minus minus क्या हो जाएगा? Plus four equals to 21 plus four कितना हो जाएगा? 25। ए का मतलब क्या हुआ? 16, बी का मतलब हुआ 20 और सी का मतलब हुआ 25। इसका मतलब क्या, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं 16 upon twenty equals to twenty upon twenty five. देखो हमें पता है ना कि b square equals to A C होता है। इसका मतलब जो 20 है, 20 का स्क्वायर जो है वो किसके इक्वल है? 16 इंटू ट्वेंटी फाइव के। तो 20 का स्क्वायर का मतलब कितना होता है? 400 इक्वल्स टू 16 इंटू ट्वेंटी फाइव कितना होता है? 400। तो आप देख सकते हो कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों यहाँ पे इक्वल आ रहे हैं। इसका मतलब हमारा आंसर करेक्ट है। सो, हमारा आंसर यहाँ पे आया है माइनस फोर, बट आप बैक आंसर्स देखोगे तो वहां पे लिखा हुआ है 4। एक्चुअली में अगर यहाँ पे एडेड होता ना तब हमें प्लस फोर मिलता, सब्ट्रैक्टेड लिखा है दैट्स वाई हमें माइनस फोर मिला है। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर 2 में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है if 28 minus x is the mean proportional of 23 minus x and 19 minus x, then find the value of x. हमें क्या करना है, x की वैल्यू फाइंड आउट करना है। मीन प्रोपोर्शनल हमें पता है कि मीन प्रोपोर्शनल मतलब क्या होता है, मिडल वाला नंबर। इसका मतलब ये क्या होगा, b होगा, ये होगा a और ये होगा c। देखो सिंपल है, हमें क्या करना है, a upon b equals to b upon c, ये हमें पता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, बस वैल्यूज पुट करनी है और x की वैल्यू निकालनी है। सो ये हमने यहाँ पे लिख लिया 28 minus x is the mean proportional of 23 minus x and 19 minus x। इसका मतलब 28 माइनस एक्स क्या है, मीन प्रोपोर्शनल है, मतलब b वाला पार्ट है किसका, 23 माइनस एक्स का एंड 19 माइनस एक्स का। तो ये कितना हो जाएगा, Therefore देखो ये यहाँ पे आएगा मिडल में, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं 23 माइनस एक्स अपॉन ये यहाँ पे डिनोमिनेटर में आ जाएगा 28 minus x equals to 28 minus x upon C वाला पार्ट क्या था 19 माइनस एक्स। अब जैसा कि हमने क्वेश्चन नंबर वन में किया था उसी तरीके से इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हम डिविडेंडो अप्लाई करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में वो काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है सॉल्व करना, डिविडेंडो लगा के हम इसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो इसे हम लिखेंगे 23 minus x minus 28 minus x और डिनोमिनेटर में क्या रहेगा 28 माइनस एक्स इक्वल्स टू, यहाँ पे भी हम डिविडेंडो अप्लाई कर लेते हैं 28 minus x minus 19 minus x upon 19 minus x, और ये हमने मेंशन कर दिया बाय यूजिंग डिविडेंडो। देयरफॉर इसे हम लिख सकते हैं 23 माइनस एक्स, ये माइनस साइन अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एट, माइनस माइनस कितना हो जाएगा plus x upon denominator as it is रहेगा 28 माइनस एक्स इक्वल्स टू, यहाँ पे भी 28 माइनस एक्स एज इट इज रहेगा, ये माइनस साइन अंदर मल्टीप्लाई होगा माइनस नाइनटीन, ये माइनस माइनस हो जाएगा plus x, denominator as it is रहेगा 19 माइनस एक्स। अब हम देख सकते हैं कि ये x माइनस में है, ये प्लस में है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे भी x माइनस में है, ये प्लस में है, तो ये दोनों भी आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास क्या बाकी रहेगा, देयरफॉर 23 माइनस 28 अपॉन ये कितना रहेगा 28 माइनस एक्स इक्वल्स टू, इधर क्या बाकी रहेगा 28 माइनस 19 अपॉन 19 माइनस एक्स। अब हम यहाँ पे सब्ट्रैक्शन कर लेते हैं। देयरफॉर 23 में से 28 को माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा minus five upon 28 minus x equals to 28 में से 19 को माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा 9 अपॉन 19 माइनस एक्स। अब हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं। देयरफॉर माइनस फाइव को हम मल्टीप्लाई करेंगे 19 माइनस एक्स के साथ इक्वल्स टू 9 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 28 माइनस एक्स के साथ में। देयरफॉर 19 फाइव से कितना हो जाएगा 95, बट माइनस 95 होगा। ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस 5 को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 5x इक्वल्स टू 28 को 9 से मल्टीप्लाई करोगे तो हमें कितना मिलेगा 252 माइनस नाइन को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो कितना मिल जाएगा? नाइन एक्स। देयरफॉर अब x वाले टर्म्स को हम साथ में लिख लेते हैं। ये कितना है? फाइव एक्स है, ये माइनस है, इधर आके ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, plus nine x equals to two fifty two, ये माइनस में है, इधर जाके ये प्लस में हो जाएगा, plus ninety five. Therefore nine plus five कितना हो जाएगा? फोर्टीन एक्स इक्वल्स टू, ये दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमें कितना मिलेगा? Three hundred and forty seven. अब हम यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लेते हैं। देयरफॉर x equals to कितना हो जाएगा? Three hundred and forty seven upon fourteen. यहाँ पे इसे हम फर्दर रिड्यूस नहीं कर सकते हैं तो ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर थ्री में। Three numbers are in continued proportion. यहाँ पे हम थ्री नंबर्स की बात कर रहे हैं जो किसमें है? कंटिन्यूड Proportion में है। हुज मीन प्रोपोर्शनल इज ट्वेल्व। इसका मतलब हमें जो मिडल वाला नंबर है ना, मीन प्रोपोर्शनल, वो हमें दिया हुआ है twelve. And the sum of the remaining two numbers is twenty six. अगर हमने ए, बी और सी, ये हमने देखा है कि ये क्या है, कंटिन्यूड Proportion में, जहां पे बी क्या होता है, मीन प्रोपोर्शनल होता है, इसका मतलब बी हमें यहाँ पे दिया हुआ है। Sum of the remaining two numbers, sum मतलब ए प्लस सी, इसकी वैल्यू हमें कितनी दी हुई है, twenty six. Then find these numbers, तो हमें ए और सी टू नंबर्स हमें फाइंड करने हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं इसका solution. Let the first number be x. देखो हमें फर्स्ट और थर्ड नंबर फाइंड करना है। सेकेंड नंबर क्या होता है, मीन Proportion होता है, जो हमें दिया हुआ है ट्वेल्व। तो हमने फर्स्ट नंबर को लिया एक्स। देयरफॉर अब हमें क्या करना है, थर्ड नंबर निकालना है। तो थर्ड नंबर को क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, third number equals to twenty six minus x. देखो ट्वेंटी सिक्स माइनस एक्स हम क्यों लिख सकते हैं, बिकॉज फर्स्ट नंबर और थर्ड नंबर दोनों का सम कितना है, ट्वेंटी सिक्स। अगर दोनों का सम ट्वेंटी सिक्स है, इसका मतलब अगर ट्वेंटी सिक्स में से एक नंबर को हम माइनस कर देंगे तो जो वैल्यू बचेगी वो किसकी होगी, थर्ड नंबर की होगी। तो यहाँ पे हम ब्रैकेट में मेंशन कर देते हैं because x plus third number equals to twenty six. X क्या हुआ फर्स्ट नंबर और ये हुआ थर्ड नंबर। जब ये दोनों का सम है वो कितना है, ट्वेंटी सिक्स है। इसका मतलब ट्वेंटी सिक्स में से एक्स को हम माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, थर्ड नंबर मिलेगा। twelve is the mean proportional of x and twenty six minus x, मतलब ट्वेल्व क्या है, मीन प्रोपोर्शनल है किसका, एक्स का, और ट्वेंटी सिक्स माइनस एक्स का। तो अब हम इसे कंटिन्यूड प्रोपोर्शनल में लिख सकते हैं। देखो सबसे पहले फर्स्ट नंबर क्या है, एक्स है। सेकेंड नंबर क्या होता है, मीन प्रोपोर्शनल होता है।
इक्वल्स टू, देखो यहाँ पे भी मीन प्रोपोर्शनल में 12 यहाँ पे आएगा because a upon b equals to b upon c होता है, तो ये भी बी के इक्वल है। और यहाँ आ जाएगा 26 माइनस एक्स बिकॉज ये क्या है, थर्ड नंबर है। अब हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं। देयरफॉर x को हम मल्टीप्लाई करेंगे 26 माइनस एक्स के साथ में और ये हो जाएगा 12 इंटू ट्वेल्व। देयरफॉर x को 26 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 26x माइनस एक्स एक्स कितना हो जाएगा x square equals to twelve twelve जा कितना हो जाएगा 144। हमें क्या करना है, इससे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना है, तो सबको एक साइड भेज देते हैं। काम करते हैं, इनको इस तरफ भेज देते हैं। तो अगर हमने ये सबको इस तरफ भेज दिया तो इधर कुछ भी नहीं बचा है, तो वहां पे हम जीरो लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाले टर्म को हम सबसे पहले लिखेंगे क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना रहे हैं। एक्स स्क्वायर को सबसे पहले लिखेंगे, माइनस है, इधर जाके ये प्लस में हो जाएगा। उसके बाद देखो ये 26 है, इसको भी हमने इधर भेजा, ये यहाँ पे प्लस में है, तो इधर आके ये क्या हो जाएगा minus twenty six x plus one forty four इधर था तो ये एज इट इज रहेगा। देयरफॉर देखो ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, तो ये पूरे पार्ट को हम इस तरफ भी लिख सकते हैं, इसको इस तरफ भी लिख सकते हैं, तो सॉल्व करने में वो इजी रहेगा अगर हम इसको इस तरफ लिख ले। तो ये सारे पार्ट को हम इस तरफ लिख लेते हैं, x square minus twenty six x plus one forty four equals to zero. तो ये देखो बन गया हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो ये हमने सॉल्व किया है, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब वन है, वन को हम 144 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 144 आएगा। अब हमें क्या करना है, 144 के फैक्टर्स लिखने हैं जिन्हें प्लस या माइनस करने में 26 आना चाहिए। देखो अगर हम 12 12 सा करेंगे तो यहाँ पे 26 नहीं आएगा प्लस या माइनस करने में। तो हम देख सकते हैं कि जो 18 का टेबल होता है ना, 18 एट जा कितना होता है 144 होता है। देखो यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे हम लगाएंगे माइनस साइन और यहाँ पे भी हमें माइनस लगाना होगा बिकॉज माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। सो 18 प्लस 8 कितना हो जाएगा 26x। एक्स स्क्वायर को एज इट इज लिखेंगे और 26x के प्लेस में ये हम लिख सकते हैं। तो ये कितना हो जाएगा minus eighteen x minus eight x plus one forty four equals to zero. तो यहाँ पे हमने क्या किया है, ये जो है माइनस ट्वेंटी सिक्स एक्स को उसके फैक्टर्स के फॉर्म में लिख दिया है बिकॉज माइनस माइनस क्या होता है प्लस, ये दोनों को भी ऐड करेंगे तो हमें कितना मिलेगा 26 ही मिलेगा। देयरफॉर अब हम क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कॉमन ले सकते हैं, एक्स कॉमन ले लेंगे तो ब्रैकेट के अंदर क्या बाकी रहेगा x minus eighteen, because x x कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स को हम 18 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा एटीन एक्स। यहाँ पे हम माइनस एट कॉमन ले लेते हैं तो ब्रैकेट के अंदर क्या बाकी रहेगा एक्स माइनस, बिकॉज ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे 18 को अगर हम 8 से मल्टीप्लाई करें देयरफॉर अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि x minus eighteen और x minus eighteen यहाँ पे कॉमन है, तो ये कॉमन है तो इसे हम वन टाइम लिख लेते हैं बिकॉज ये कॉमन है x minus eighteen. उसके बाद हमारे पास क्या बाकी है, x minus eight equals to zero. देखो यहाँ पे x की हमें टू वैल्यूज मिलेंगी। पहला तो हमें ये दिया हुआ है x minus eighteen equals to zero. अगर हम ये वाले पार्ट को लेंगे तो हमें x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, x इक्वल्स टू मिल जाएगी 18। सेकेंड हमें क्या दिया हुआ है, x minus eight equals to zero. So यहाँ पे हमें x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, 8। इसका मतलब x की वैल्यू हमें 18 भी मिल रही है और x की वैल्यू 8 भी मिल रही है। देखो हमें क्या करना था, फर्स्ट और थर्ड नंबर फाइंड करना था, जिसमें x जो था वो था फर्स्ट नंबर। तो x के दो हमें वैल्यूज मिल गए हैं, x 18 भी हो सकता है या 8 भी हो सकता है। तो अब हम क्या करते हैं, थर्ड नंबर निकाल लेते हैं। सो थर्ड नंबर क्या हो जाएगा, देखो थर्ड नंबर क्या था, 26 माइनस एक्स था। तो यहाँ पे x के प्लेस में हम क्या रखते हैं, पहले हम 18 लेते हैं। अगर हम 18 लेंगे तो हमें थर्ड नंबर कितना मिलेगा, 8 मिलेगा। तो ये तो हो गई इसकी फर्स्ट कंडीशन। सेकेंड कंडीशन में अगर 26 माइनस एक्स है तो अगर हम यहाँ पे x के प्लेस में 8 लेते हैं तो हमें थर्ड वैल्यू कितनी मिल जाएगी, 18। सो थर्ड नंबर भी हमें दो मिल गया, 8 और 18, और फर्स्ट नंबर हमें मिल गया 18 और 8। सो अगर हम फर्स्ट नंबर 18 लेते हैं तो थर्ड नंबर कितना होगा, 8 होगा, और अगर हम फर्स्ट नंबर 8 लेते हैं तो थर्ड नंबर कितना होगा, 18 होगा। अब हम इसका कंक्लूजन लिख लेते हैं, देयरफॉर द नंबर्स आर। अब हम लिख रहे हैं नंबर, तो पहला नंबर हम क्या ले रहे हैं, 18 ले रहे हैं, तो ये हो गया फर्स्ट नंबर। सेकेंड नंबर क्या था, मीन प्रोपोर्शनल था, 12, ये हमें पता था। और थर्ड नंबर क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा, बिकॉज जब हमने फर्स्ट नंबर 18 लिया था तभी हमें थर्ड नंबर 8 मिला था। सो ये तो हो गया एक कंडीशन। और सेकेंड कंडीशन में अगर फर्स्ट नंबर 8 है तो सेकेंड नंबर तो सेम ही रहेगा और थर्ड नंबर क्या रहेगा, 18। तो हमें यहाँ पे 2 आंसर्स मिलते हैं और ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर 4 में। यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, if a plus b plus c, a minus b plus c is equals to a square plus b square plus c square, show that a b c are in continued proportion. तो यहाँ पे हमें ये इक्वेशन दिया है जिसमें ये वाला पार्ट जो है वो इस वाले पार्ट के इक्वल है। तो हमें क्या शो करना है कि यहाँ पे जो ए बी सी है वो कंटिन्यूड proportion में है।
अब हम स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। तो ये इक्वेशन हमें पता है कि ये इक्वेशन इसके इक्वल है, ये हमें गिवन है। और देखो कंटिन्यूड Proportion का हमें ये भी पता है कि अगर a upon b is equals to b upon c है तो b b क्या होगा, b square equals to ये क्या हो जाएगा, ए सी। जब हमने यहाँ पे क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया, इसका मतलब अगर हम b square equals to A C ये प्रूव कर दें तो ये प्रूव हो जाएगा कि यहाँ वो कंटिन्यूड Proportion में है। देयरफॉर अब हम स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे ए है तो इसको ये पूरे पार्ट से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर बी को ये सबसे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर सी को ये सबसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ए को हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं ये पूरे पार्ट से, a minus B plus C. उसके बाद हम यहाँ पे लिख लेते हैं बी। बी को भी हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, मल्टीप्लाई करने वाले हैं a minus B plus C. उसके बाद क्या है, सी है। सी को भी हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं a minus B plus C के साथ में। इक्वल्स टू ये वाले पार्ट को हम एज इट इज कॉपी कर लेते हैं, a square plus B square plus C square. Next step में हम मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं। ए से ए को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर माइनस ए को बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ए बी। उसके बाद क्या है, प्लस, ये क्या हो जाएगा, ए सी प्लस बी को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसे हम लिखेंगे ए बी। यहाँ पे हम अल्फाबेटिकली लिख रहे हैं ताकि हमें बाद में कैंसिल करने में प्रॉब्लम ना हो, बिकॉज बी ए हो या ए बी हो दोनों का एक ही मतलब है। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा माइनस बी बी क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर प्लस ये क्या हो जाएगा, बी सी। यहाँ पे हमें अल्फाबेटिकली लिखना है। उसके बाद क्या है, सी ए, तो इसे हम लिख सकते हैं ए सी माइनस सी को बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसे हम लिख लेंगे बी सी। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा plus C square equals to ये वाले पार्ट को एज इट इज कॉपी करेंगे a square plus B square plus C square. Therefore next step में क्या करेंगे, ये पूरा कॉपी करेंगे और ये वाला जो पार्ट है इसको भी हम लेफ्ट साइड में ले आएंगे। तो ये हम लिख लेते हैं a square minus A B plus A C plus A B minus B square plus B C plus A C minus B C plus C square. देखो यहाँ पे ये सब प्लस में है तो अगर ये लेफ्ट साइड में जाएंगे तो माइनस साइन में कन्वर्ट हो जाएंगे। Minus a square minus B square minus C square equals to zero. अब हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या कैंसिल हो सकता है। देखो ए स्क्वायर यहाँ पे प्लस में है, यहाँ पे माइनस में है, तो ये और ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे। माइनस ए बी और देखो ये क्या है, प्लस ए बी, तो ये भी आपस में कैंसिल हो जाएंगे। ए सी यहाँ पे प्लस में है, ए सी यहाँ पे प्लस में है, तो ये यहाँ पे कैंसिल नहीं हो सकता है।
आगे बढ़ते हैं, देखो यहाँ पे क्या है, माइनस बी स्क्वायर है और यहाँ पे माइनस बी स्क्वायर है, दोनों का साइन सिमिलर है तो ये आपस में कैंसिल नहीं हो सकता है। उसके बाद देखो ये बी सी है और ये बी सी है, ये यहाँ पे प्लस में है, ये यहाँ पे माइनस में है, तो ये आपस में कैंसिल हो जाएगा। सो, अब हमारे पास क्या बाकी है, देयरफॉर देखो ए सी और ए सी टू टाइम्स है तो यहाँ पे हम लिख लेंगे टू ए सी। उसके बाद देखो बी स्क्वायर और बी स्क्वायर ये भी यहाँ पे टू टाइम्स है तो ये हम लिख लेते हैं माइनस जो बी स्क्वायर है वो टू टाइम्स है equals to zero. Therefore two A C equals to ये बी स्क्वायर को इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये माइनस साइन इधर जाके प्लस हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा टू बी स्क्वायर। ये टू और ये टू आपस में कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब हमें कितना मिलेगा A C equals to B square. इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं therefore B square equals to A C. देखो ये कंडीशन तभी आ सकती है जब ए बी सी तीनों कंटिन्यूड Proportion में है, तो ये हमने यहाँ पे प्रूव कर दिया है, इसका मतलब हमें आंसर मिल गया है और ये हो जाएगा इसका answer therefore A B C are in continued proportion. अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर फाइव में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है if A upon B equals to B upon C and A B C is greater than zero then show that. देखो यहाँ पे हमें थ्री सब क्वेश्चंस दिए हुए हैं और ये हमें गिवन है कि A B equals to B C है। तो इसे हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, सबसे पहले हमें क्या गिवन है वो हम लिख लेते हैं। देखो हमें क्या गिवन था, A upon B equals to B upon C, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। देयरफॉर तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं B square equals to A C. तो इसे हम कंसीडर करते हैं इक्वेशन वन। देखो हमें क्या शो करना है कि that left hand side is equals to right hand side. तो सबसे पहले यहाँ पे हम लेफ्ट हैंड साइड लिख लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है, A plus B plus C और हमें दिया हुआ है बी माइनस सी। सो अगर हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करके राइट हैंड साइड की तरह ले आए तो हमें प्रूव हो जाएगा कि ये दोनों आपस में एक दूसरे के इक्वल हैं। ए को सबसे पहले हम b माइनस सी से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर b को हम b माइनस सी से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद c को हम b माइनस सी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलो ये लिख लेते हैं कि सबसे पहले हम a को मल्टीप्लाई करने वाले हैं b माइनस सी के साथ। उसके बाद यहाँ पे हम लिख लेते हैं प्लस b और ये हम लिख लेते हैं b माइनस सी। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, plus C B minus C.
Equals to next step में हम क्या करेंगे, मल्टीप्लीकेशन करेंगे। ए से बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, ए बी माइनस ए को सी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा A C plus B B कितना हो जाएगा, B square plus minus minus ये कितना हो जाएगा, बी सी प्लस ये कितना हो जाएगा, सी बी। सी बी को हम बी सी भी लिख सकते हैं और ये हो जाएगा माइनस सी सी कितना हो जाएगा, सी स्क्वायर। हम देखते हैं कि क्या क्या कैंसिल हो सकता है। देखो बी सी यहाँ पे माइनस में है, यहाँ पे प्लस में है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। Equals to A B minus A C plus B square के प्लेस में क्या हम ए सी लिख सकते हैं? यहाँ पे हमने देखा था ना कि बी स्क्वायर किसके इक्वल था, ए सी के, तो बी स्क्वायर के प्लेस में हम यहाँ पे लिखेंगे A C minus C square और ये हमने ब्रैकेट में मेंशन कर दिया फ्रॉम वन। देखो इक्वेशन वन से ही हमने लिया था ना, B square equals to A C था, तो हमने यहाँ पे बी स्क्वायर के प्लेस में क्या लिख लिया, ए सी लिख लिया। अब देखो ये ए सी यहाँ पे माइनस में है, यहाँ पे प्लस में है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो अब हमारे पास क्या बाकी रहेगा, A B minus C square. देखो A B minus C square, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो राइट हैंड साइड है वो क्या है, A B minus C square equals to ये वाला पार्ट कौन सा हो जाएगा, right hand side. Therefore a plus b plus c, b minus c is equals to a b minus c square, hence proved. तो यहाँ पे ये प्रूव हो जाता है और ये हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर टू में हमें क्या दिया हुआ है, A square plus B square, B square plus C square. So ये क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है, ये किसके इक्वल है, A B plus B C का होल स्क्वायर, और ये है इसका राइट साइड। तो हमें क्या करना है, लेफ्ट हैंड साइड को हम यूज करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे, उसके बाद इससे हम राइट हैंड साइड लेके आएंगे, तो उससे प्रूव हो जाएगा कि ये दोनों आपस में इक्वल हैं। देखो हमें ये क्वेश्चन में गिवन है कि A upon B equals to B upon C है। देयरफॉर यहाँ पे हम लिख सकते हैं B square equals to A C, इसे हम लेते हैं इक्वेशन वन। अब हम यहाँ पे लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड। देखो लेफ्ट हैंड साइड क्या है हमारे पास, A square plus B square B square plus C square equals to A square plus B square. देखो बी स्क्वायर किसके इक्वल है, ए सी के, तो यहाँ पे बी स्क्वायर के प्लेस में हम लिख लेते हैं ए सी। बी स्क्वायर, देखो बी स्क्वायर के प्लेस में यहाँ पे हम लिख लेते हैं ए सी प्लस ये कितना हो जाएगा सी स्क्वायर। ये हमने कहाँ से लिया है, इक्वेशन वन से लिया है, तो ये हम लिख लेते हैं फ्रॉम इक्वेशन वन।
इक्वल्स टू देखो ए और ए ये यहाँ पे कॉमन है तो ए को हम यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं तो ब्रैकेट के अंदर क्या बाकी रहेगा? ए प्लस सी। यहाँ पे देखो सी और सी कॉमन है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सी कॉमन ले लेंगे। सी कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बाकी रहेगा यहाँ पे? A plus C equals to, देखो ये ए और सी है तो यहाँ पे हम ए सी लिख लेते हैं। देखो यहाँ पे a plus C, a plus C, तो ये हम लिख सकते हैं ए प्लस सी का स्क्वायर। देखो यहाँ पे जब प्लस और माइनस रहता है तब हम कॉमन निकालते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लीकेशन हो रहा है। ए और सी को हमने यहाँ पे साथ में लिख लिया और ये दोनों सेम है तो हमने यहाँ पे इसका स्क्वायर लिख लिया। इक्वल्स टू देखो ए सी के प्लेस में हम बी स्क्वायर लिख सकते हैं, ए प्लस सी का स्क्वायर। ये भी हमने कहाँ से लिया है, फ्रॉम इक्वेशन वन से लिया है। इक्वेशन वन में हमें यही दिया हुआ है ना, B square equals to A C, तो ए सी के प्लेस में हम फिर से बी स्क्वायर लिख लेंगे। अब देखो यहाँ पे भी स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर है, तो हम स्क्वायर को बाहर निकाल लेते हैं, तो इसे हम लिख लेते हैं बी ए प्लस सी और ये हो जाएगा इसका होल स्क्वायर। होल स्क्वायर का मतलब है कि स्क्वायर बी के ऊपर भी है और इस ब्रैकेट के भी है। इक्वल्स टू बी को हम ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, ए बी प्लस बी को हम सी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, बी सी का स्क्वायर। देखो हमें क्या मिल गया, A B plus B C का स्क्वायर। देखो हमें राइट साइड में यही दिया हुआ था ना, A B plus B C का स्क्वायर इक्वल्स टू, तो ये क्या हो जाएगा, right hand side. So final answer हम लिख लेते हैं A square plus B square B square plus C square equals to A B plus B C का स्क्वायर। ये यहाँ पे प्रूव होता है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं हेंस प्रूव्ड और ये हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर टू को हमने सॉल्व किया और हमें आंसर भी मिल गया। अब ये सेम क्वेश्चन मैं आपको के मेथड से भी बताती हूँ। I don't know आपके स्कूल में ये मेथड से या फिर के मेथड से सॉल्व कर रहे हैं, आपको जो इजी लगेगा वो आप सॉल्व कर सकते हैं उससे। के मेथड आपको आना चाहिए बिकॉज टेंथ स्टैंडर्ड में आप उसको यूज करने वाले हैं, दैट्स वाई वो भी मैं आपको एक क्वेश्चन में बता देती हूँ। देखो इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। हमें क्वेश्चन में गिवन है कि A upon B equals to B upon C, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। अब देखो हम के मेथड यूज कर रहे हैं, इसका मतलब के यहाँ पे हमें सपोज करना होगा, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं let A upon B equals to B upon C equals to K. K method का मतलब क्या होता है, जैसे A upon B equals to B upon C है तो ये किसके इक्वल होगा, के के इक्वल होगा। इसका मतलब जैसे ए अपॉन बी है वो भी के के इक्वल है और जो बी अपॉन सी है वो भी के के इक्वल है। इसका मतलब इसे हम कैसे लिख सकते हैं, A equals to ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएँगे तो a equals to be के हम लिख सकते हैं और यहाँ पे b equals to हम लिख सकते हैं c के। तो a की वैल्यू क्या आ गई? B के, और b की वैल्यू कितनी हो गई? C के। देखो यहाँ पे जो a है यहाँ पे क्या लिखा है? B के, और b की वैल्यू कितनी है? C के। तो क्या इसे हम ऐसे लिख सकते हैं? A equals to B के प्लेस में हम लिख लेंगे c के और ये k एज इट इज रहेगा। इसका मतलब जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो a equals to हम क्या लेंगे? C के स्क्वायर और b को हम लेंगे c के। इसका मतलब जहां जहां पे हमें a दिया रहेगा वहां पे हम उसके प्लेस पे लिखेंगे c के स्क्वायर और जहां पे b दिया रहेगा वहां पे हम लिखेंगे c के। सो, सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में हमें क्या दिया हुआ है? A square plus B square, B square plus C square equals to, देखो यहाँ पे a है और a के प्लेस में हम लिख सकते हैं c के स्क्वायर, बट यहाँ पे a का स्क्वायर है मतलब ये पूरे होल का स्क्वायर आएगा, प्लस b का स्क्वायर, b के प्लेस में हमें क्या दिया हुआ है? c के, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? c के स्क्वायर। देखो यहाँ पे हमें b स्क्वायर दिया हुआ है तो b के प्लेस में यहाँ पे हम लिख सकते हैं c के, b का स्क्वायर है तो यहाँ पे इसका होल स्क्वायर हम लगा देंगे, प्लस सी स्क्वायर को हम एज इट इज लिखेंगे इक्वल्स टू, अब हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखो ये c का स्क्वायर है तो ये कितना हो जाएगा? c स्क्वायर और k का स्क्वायर और उसका और एक स्क्वायर है, इसका मतलब ये दोनों पावर्स आपस में ऐड हो जाते हैं ना, जब मल्टीप्लीकेशन होता है तो ऐड होते हैं पावर्स, तो ये कितना हो जाएगा? k की पावर फोर प्लस देखो ये कितना हो जाएगा? c स्क्वायर के स्क्वायर, क्योंकि ये स्क्वायर दोनों में है, तो ये हो गया फर्स्ट वाला ब्रैकेट। अब सेकेंड ब्रैकेट में देखो ये जो स्क्वायर है वो c के ऊपर भी है और k के ऊपर भी है, तो ये कितना हो जाएगा? C square K square plus C square. अब हम यहाँ पे कॉमन निकाल लेते हैं। देखो c स्क्वायर सी स्क्वायर ये दोनों में है तो c स्क्वायर को कॉमन निकाल लिया, यहाँ पे k की पावर फोर है, यहाँ पे टू है, इसका मतलब k की पावर टू जो है ये हम कॉमन निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या बाकी रहेगा? के स्क्वायर प्लस ये पूरा पार्ट बाहर निकल गया है, कुछ नहीं है, इसका मतलब यहाँ पे कितना बाकी रहेगा? वन। देखो यहाँ पे सी स्क्वायर और सी स्क्वायर है तो हम यहाँ पे सी स्क्वायर को कॉमन ले लेंगे, तो ब्रैकेट के अंदर क्या बाकी रहेगा? के स्क्वायर प्लस यहाँ पे कुछ भी नहीं है बिकॉज ये कॉमन निकल गया बाहर, तो यहाँ पे हम लिखेंगे वन इक्वल्स टू, देखो ये सी स्क्वायर है, ये सी स्क्वायर है, इसका मतलब सी की पावर फोर और के स्क्वायर। देखो यहाँ पे और यहाँ पे ये क्या है? टू टाइम्स है, तो इसे हम लिख लेंगे के स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, बिकॉज यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, टू टाइम्स है, तो ये आ गया फर्स्ट पार्ट। तो इसे हम लेते हैं इक्वेशन वन।
इसका मतलब जब हमने लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व किया तो हमें ये मिला। अब हम क्या करेंगे, अब हम राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि ये सेम हमें मिल रहा है कि नहीं। अगर ये सेम मिल रहा है इसका मतलब left hand side is equals to right hand side. So ये हमने लिख लिया यहाँ पे right hand side equals to, देखो ए हमने कितना कंसीडर किया था सी के स्क्वायर और बी हमने लिया था सी के। तो यहाँ पे देखो ए के प्लेस में हमने लिख लिया सी के स्क्वायर और बी के प्लेस में हमने लिख लिया सी के, प्लस बी के प्लेस में हम लिखेंगे सी के डॉट, डॉट का मतलब है मल्टीप्लाई, और ये सी एज इट इज रहेगा, इसका होल स्क्वायर इक्वल्स टू, देखो ये सी सी टू टाइम्स है तो इसे हम लिख लेंगे सी स्क्वायर के की पावर कितनी हो जाएगी थ्री प्लस सी सी कितना हो जाएगा सी स्क्वायर के और इसकी पावर हो जाएगी टू। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या कॉमन निकल रहा है। देखो सी स्क्वायर सी स्क्वायर है तो हम क्या करेंगे सी स्क्वायर को कॉमन ले लेंगे और देखो यहाँ पे के की पावर थ्री है, यहाँ पे सिंगल के है तो हम सिंगल के को यहाँ पे कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे क्या बाकी रहेगा के की पावर टू प्लस ये पूरा पार्ट बाहर निकल गया है तो ये कितना रहेगा वन, इसकी पावर टू इक्वल्स टू, देखो यहाँ पे पावर टू है तो ये कितना हो जाएगा सी की पावर फोर, बिकॉज ये टू प्लस टू कितना हो जाएगा फोर, और इसे मिलेगा तो ये कितना हो जाएगा के स्क्वायर। अभी देखो ये ब्रैकेट के अंदर है, मतलब ये पूरे ब्रैकेट को पावर कितना मिलेगा टू, तो ये कितना हो जाएगा के स्क्वायर प्लस वन और इसका स्क्वायर, इसे हम लेंगे इक्वेशन टू। इसका मतलब जब हमने राइट हैंड साइड को सॉल्व किया तो हमें ये मिला, और हमने देखा था कि जब हमने लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व किया था तो हमें ये मिला था। आप दोनों को कंपेयर करके देख सकते हैं, सी की power four K square in bracket K square plus one का होल स्क्वायर। देखो हमें सेम थिंग मिल रही है, इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं from equation one and two left hand side is equals to right hand side, hence proof. तो यहाँ पे हमने ये प्रूव कर दिया है। देखो ये सेम क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पे पहले नॉर्मल मेथड से बताया था, उसके बाद हमने यहाँ पे इसे के मेथड से किया है। के मेथड भी आपको आना चाहिए, दोनों मेथड से बताया है, आपको जो इजी लगेगा वो आप फॉलो कर सकते हैं। इसके स्टेप्स ज्यादा होते हैं बट स्टिल आपको ये आना चाहिए। अब हम आ गए क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर टू को हमने दोनों मेथड से सॉल्व किया, एक नॉर्मल मैंने आपको बताया और दूसरा के मेथड से। फिलहाल मैं आपको ये question number three normal method से सॉल्व करके बता रही हूँ। अगर आपको के मेथड से रिक्वायरमेंट होगी या आपके स्कूल में के मेथड से उसे सॉल्व किया होगा तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं उसकी सेपरेट वीडियो बना लूंगी। देखो अभी तक जैसा हम सॉल्व कर रहे थे वैसे ही हम यहाँ पे करने वाले हैं। जैसे कि हमें पता है कि ए अपॉन बी Equals to B upon C होता है। ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। देयरफॉर इसे हम लिख सकते हैं B square equals to A C. अब हम लेते हैं left hand side. Left hand side ये है, तो लेफ्ट हैंड साइड में हमें क्या दिया हुआ है, A square plus B square upon A B equals to A square plus B square के प्लेस में यहाँ पे क्या हम ए सी लिख सकते हैं? यस, हम लिख सकते हैं from equation one. Upon A B जो रहेगा वो एज इट इज रहेगा। यहाँ पे हम ब्रैकेट में मेंशन कर देते हैं from equation one equals to, अब देखो यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जगह ए है तो ए को हम यहाँ पे कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट के अंदर क्या बाकी रहेगा, A plus C upon A B. अब देखो यहाँ पे ये ए से ये ए कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास क्या बाकी रहेगा, A plus C upon B, और ये क्या है, राइट हैंड साइड है। देखो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि राइट हैंड साइड में हमें क्या दिया है, A plus C upon B. Therefore left hand side is equals to right hand side, hence proved. अब हम आते हैं इसके लास्ट क्वेश्चन में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है find mean proportional of this and this. देखो मीन प्रोपोर्शनल का मतलब क्या है, मिडल वाला। जैसे ये वाला पार्ट सपोज ए है और यहाँ पे समथिंग बी, बी क्या है यहाँ पे मीन प्रोपोर्शनल है जो हमें फाइंड करना है, और ये वाला पार्ट क्या होगा इसका, सी होगा। सो ये हमने लिख लिया solution, let B be the mean proportional of this and this. इसका मतलब यहाँ पे हमने सपोज किया कि बी जो है वो क्या है, मीन प्रोपोर्शनल है। तो हमें ये वाला रिलेशन तो पता है, हम बार बार यूज करते हैं कि बी स्क्वायर इक्वल्स टू क्या होता है, ए सी। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं therefore B square equals to A और ये क्या है, सी है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं A x plus Y upon x minus Y, ये क्या है बीच में मल्टीप्लाई है, और ये हम लिख लेते हैं C x square minus Y square upon x square Y square equals to x plus Y upon x minus Y. देखो ये वाला रिलेशन आपने पढ़ा है, आपको याद होगा कि A square minus B square अगर ऐसा होता है तो क्या इसे हम ऐसा लिख सकते हैं, A plus B
A minus B.
यहाँ पे भी देखो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर वाले फॉर्मूले की तरह हमें दिख रहा है, तो यहाँ पे इसे हम लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई से मतलब एक्सपेंड किया है हमने, अपॉन डिनोमिनेटर सेम रहेगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। देखो यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन है, मतलब ये पूरा पार्ट न्यूमरेटर का है, ये पूरा पार्ट डिनोमिनेटर का है, ये और ये बिल्कुल सेम है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे।
सो अब क्या बाकी है, x plus y, x plus y.
तो इसे हम लिख लेंगे x प्लस वाई का होल स्क्वायर, बिकॉज यहाँ पे टू टाइम्स है, अपॉन डिनोमिनेटर में क्या बाकी रहेगा, x square y square. Therefore b square equals to, देखो यहाँ पे भी स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर है, तो यहाँ पे ये दोनों का कॉमन स्क्वायर हम ले सकते हैं। इसका मतलब इसे हम ऐसा लिख सकते हैं x plus y upon x y. देखो यहाँ पे भी स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर है, तो यहाँ पे हम कॉमन स्क्वायर ले रहे हैं। ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर है, मतलब ये पूरे पार्ट में यहाँ पे स्क्वायर है, इसका स्क्वायर है और इसका स्क्वायर है। देखो हमें b की वैल्यू चाहिए, b स्क्वायर की वैल्यू नहीं चाहिए। अगर हमें ये स्क्वायर रिमूव करना है तो यहाँ पे हमें स्क्वायर रूट अप्लाई करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, taking square root on both side. तो इस तरफ भी हम स्क्वायर रूट ले लेंगे, square root of b square equals to, और ये पूरे पार्ट को एज इट इज हम कॉपी कर लेंगे, x plus y upon x y, इसका होल स्क्वायर, और इसका भी हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट ले लेंगे। और ये हमने ब्रैकेट में मेंशन भी कर दिया that taking square root of both sides. उसके बाद यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, ये स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा। सो, हमारे पास क्या बाकी रहेगा, देयरफॉर b इक्वल्स टू, देखो ये स्क्वायर और स्क्वायर रूट तो कैंसिल हो गए, तो हमारे पास b की वैल्यू कितनी बच जाएगी, x plus y upon x y, और ये क्या हो जाएगा, मीन प्रोपोर्शनल। और ये हमने इसका कंक्लूजन लिख लिया, therefore mean proportional of x plus y upon x y and x square minus y square upon x square y square is x plus y upon x y, और ये हो जाएगा इसका आंसर।
सो बच्चों, इसके साथ ही हमने practice set 4.5 कंप्लीट कर लिया है। अब हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छे से समझ में आया है और पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। कमेंट करके अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करें। सो आज के लिए इतना ही बच्चों, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye and practice well.